Welcome you all at Major Kalsi Classes सभी फौजी भाई होगा स्वागत है इस खास वीडियो में ACC 128 इग्जाम को लेके आपके कमेंट्स और डाउट्स लगातार हमारे पास आ रहे थे जिसका स्वलूशन आप सब जानना चाहते थे तो ACC Experience ये वीडियो आप सब के लिए बेहत खास है इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए है या आप तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो फौरण जाकर इसे सस्क्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस कर दिजे जिससे ACC से जुड़े हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए चलिए जानते हैं ACC 128 एक्जाम को ले कुछ important updates बहुत से candidates यह जानना चाह रहे थे क्या ACC 128 एक्जाम की dates आउट होट चुकी है और कब तक आपके respective units में admit card आ जाएगा इस वीडियो में हम इन दोनों question के साथ साथ उन important documents को ले कर भी बात करेंगे जो आपको ACC 128 एक्जाम में ले कर जाना है चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले ACC exam rate की बात करें तो ACC 128 exam 1st February 2023 को है यानि 1 February 2030 को ACC 128 का written exam conduct होना है और यह time, date, admit card में clearly mentioned है आप ही आपके पास exact एक महीने का समय बाकी है इस बचे हुए एक महीने के टाइम में प्रचंड batch के जरीए आप अपनी preparation को complete कर सकते हैं और इसके लिए आपको वस MKC F-CAT TA ACC ICG AC classes चैनल को जुड़ना है यह special channel सभी ACC experience के लिए है जिसमें daily live class प्रचंड batch में चलती है इस live class में आपको सभी chapters के concept बताया जाते हैं जिसके practice आप MKC learning app पर कर सकते हैं चैनल और MKC learning app का link description box में दिया गया है आप इसे फॉरन वहाँ से download कर लिजे और अपनी तयारी शुरू कर लिजे इससे ज़्यादा information के लिए आप हमारा help line number 9696330033 पर call कर सकते हैं बात exam time की करें तो ACC 128 के exam single day को होना है यानि first February को होना है और यह exam सुबह 9 बजे से 2 फर 12 बजे तक conduct होगी तो candidates ACC 128 exam dates और time out हो चुके हैं और आपके respective units में admit card dispatch हो चुका है कुछ units में अभी admit card नहीं आया होगा उनके फौजी भाईयों को घबराने की कोई बात नहीं है अभी 8-10 दिन में आपके unit में admit card आ जाएगा बहुत सारे candidates ऐसे भी होगी जिनकी posting काफी दूर होगी उन तक सही टाइम तक admit card नहीं पहुच पाया या पहुच भी नहीं पाए उन candidates को घबरान नहीं है वो candidates अपने कुछ documents और moment order के साथ exam देने जा सकते हैं और उनके लिए allowed होता है moment order बनवाने के लिए आप eligibility certificate की photocopy के use कर सकते हैं तो आपकी eligibility certificate आई होगी या eligibility list निकलता है उसमें आपका नाम होगा उस photocopy copy use करके उसकी photocopy करवाके आप moment order बनवा सकते हैं एक्जाम पैटन की बात करें तो नय पैटन पर यह एक्जाम होना है जिसमें reasoning, maths, gk, English, general science, and humanities यह 6 section से question हैंगे 25-25 question हर एक से हैं यानि total 150 question और हर question दो mark है यानि 150 question होंगे 300 marks के लिए और negative marking है 0.5 फिर से मैं बता दे रहा हूँ, 1500 question होंगे इस exam में 300 marks के लिए और negative marking है 0.5 एक और important information आपको admit card में दिख जाएगा कि आपको exam center पर सुबह 6 बज़े के बाद entry नहीं मिलेगी तो जो aspirants दूर से जा रहे हैं वो 31st तक ही वहाँ पहुत जाए अगर कोई aspirants का location पास में है उनके center के तो वो सुबह 6 बे से पहले वहाँ report कर दीजे बट 6.30 के बाद आपकी entry नहीं होगी वहाँ पे जो candidates जिनका admit card नहीं आया है उनके लिए जो खास documents है वो है आपना nominal लोल ले जाईएगा permission certificate ले जाईएगा eligibility certificate, i card and admit card इतने documents आपको साथ लेकर जाने है exam देने के लिए तो experience, ACC 128 का admit card आ चुका है एक फ्राडरी का exam है एक महीने का time है जुरिये प्रचंड बैच से join करिए mkc learning app और इस एक महीने में अपनी preparation को उतनी बेहतर करिए जिससे आपका rank 500 तक आ जाए 500 असलिए क्योंकि आपको आगे ylc में भी road करना है जॉइन करिए mkc learning app जॉइन करिए mkc fcat ta acc icg ac channel को किसी भी doubt या query के लिए आप हमें comment सकते हैं यहां हमें whatsapp करिए 9696 220022 कर जाहिन